Hello guys, welcome to Ars study point channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। आप सभी जानते हैं कि हमने एक टारगेट बनाया था कि Railway Group D के एग्जाम से पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट एक हज़ार प्रश्नों का डिस्कस करेंगे। ये उसी सीरीज का लास्ट वीडियो है। अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखें तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तथा आई बटन दोनों पर दिया गया, आप जरूर देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आप सभी हमारे साथ शुरू से लेकर के अंत तक जुड़े रहे ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो पाए, क्योंकि ये वीडियो Railway Group D के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं। आज का जो मेरा पहला क्वेश्चन है वह है, विश्व स्वास्थ्य संगठन अर्थात डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर होगा जिनेवा। ध्यान रखिएगा, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ अर्थात वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय जिनेवा में स्थित है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत लगभग कितना प्रतिशत होता है? इसका आंसर होगा चालीस प्रतिशत। ध्यान रखिएगा, सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत चालीस प्रतिशत होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, मनुष्य में मनुष्य में साधारणतः श्वसन दर कितनी होती है? इसका आंसर होगा सोलह से अठारह बार प्रति मिनट। ध्यान रखिएगा, मनुष्य में साधारणतः श्वसन दर सोलह से अठारह बार प्रति मिनट होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, धमनी में किस प्रकार के रक्त का परिवहन होता है? इसका आंसर होगा शुद्ध रक्त। ध्यान रखिएगा, धमनी में शुद्ध रक्त का परिवहन होता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, हमारे जीभ का वह भाग जो मीठा स्वाद बताता है। इसका आंसर होगा अग्रभाग। ध्यान रखिएगा, हमारे जीभ का अग्रभाग मीठा स्वाद बताता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, खाने को पकाते समय सर्वाधिक मात्रा में नष्ट होते हैं। इसका आंसर होगा विटामिन। ध्यान रखिएगा, खाने को पकाते समय सर्वाधिक मात्रा में विटामिन नष्ट होते हैं। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, बारूद बनाने में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर होगा सल्फर। ध्यान रखिएगा, बारूद बनाने में सल्फर रसायन का प्रयोग किया जाता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, आईसी चिप बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर होगा सिलिकॉन। ध्यान रखिएगा, आईसी चिप्स बनाने में सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। इसका सिंबल होता है एस आई। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, डालडा बनाने के लिए क्या किया जाता है? इसका आंसर होगा वनस्पति तेल का हाइड्रोजनीकरण। ध्यान रखिएगा, डालडा बनाने के लिए वनस्पति तेल का हाइड्रोजनीकरण किया जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, एस्प्रिन का रासायनिक नाम क्या है? एस्प्रिन का रासायनिक नाम है एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल। ध्यान रखिएगा, एस्प्रिन का रासायनिक नाम है एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है, शरीर के अंदर रक्त का थक्का नहीं बनता है क्योंकि शरीर में क्या उपस्थित रहता है? इसका आंसर होगा हिपेरिन। ध्यान रखिएगा, शरीर के अंदर रक्त का थक्का नहीं बनता है क्योंकि शरीर में हिपेरिन उपस्थित रहता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, गेहूं के आटे में किसे मिलाने से डबल रोटी लचीला और कोमल हो जाती है? इसका आंसर होगा ईस्ट। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, अंकुरण के लिए किन किन प्राकृतिक संसाधनों का होना जरूरी है? इसका आंसर होगा हवा, पानी और अनुकूल ताप। ध्यान रखिएगा, अंकुरण के लिए हवा, पानी और अनुकूल ताप जो कि ये प्राकृतिक संसाधन है, इनका जरूरत है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, मनुष्य के शरीर में अधिकांश भोजन कहाँ पचता है? इसका आंसर होगा छोटी आंत में। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, दलहनी पौधे वायुमंडलीय मुक्त नाइट्रोजन को किसमें परिवर्तित करते हैं? इसका आंसर होगा नाइट्रेट। ध्यान रखिएगा, दलहनी पौधे वायुमंडलीय मुक्त नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तित करते हैं। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, आरडीएक्स में तापमान एवं आग की गति बढ़ाने के लिए क्या मिलाया जाता है? इसका आंसर होगा एल्यूमिनियम चूर्ण। ध्यान रखिएगा, आरडीएक्स में तापमान एवं आग की गति बढ़ाने के लिए एल्यूमिनियम चूर्ण बनाया मिलाया जाता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, टेलकम पाउडर बनाने में किस खनिज का उपयोग होता है? इसका आंसर होगा थियोफेस्टस। ध्यान रखिएगा, टेलकम पाउडर बनाने में थियोफेस्टस का उपयोग होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ेगा? इसका आंसर होगा जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो। ध्यान रखिएगा, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार अधिक मालूम पड़ेगा जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, प्रकाश की गति न्यूनतम कब होगी? इसका आंसर होगा कांच से होकर गुजरने पर। ध्यान रखिएगा, प्रकाश की गति न्यूनतम होगी जब वह कांच से होकर गुजरेगी। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, डीजल इंजन में प्रयुक्त ईंधन कैसा होता है? इसका आंसर होगा डीजल की वाष्प और वायु। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, लोलक घड़ियां गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? इसका आंसर होगा लोलक की लंबाई बढ़ जाती है जिससे इकाई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा? इसका आंसर होगा अव्यवस्थित होती है। ध्यान रखिएगा, शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है, परंतु इसकी चौड़ाई अव्यवस्थित होती है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, सामान्यतः स्त्रियों की आवाज का तरत्व पुरुषों की तुलना कैसा होता है? इसका आंसर होगा अधिक होता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, भूमि के अपमार्जन में योगदान देने वाला जीव मुख्यतः कौन है? इसका आंसर होगा केचुआ। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। भूमि के अपमार्जन में योगदान देने वाला जीव केचुआ है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, किसके द्वारा स्लीपिंग सिकनेस फैलाया जाता है? इसका आंसर होगा सीसी मक्खी। ध्यान रखिएगा, सीसी मक्खी द्वारा स्लीपिंग सिकनेस फैलाया जाता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? इसका आंसर होगा ताप पर। ध्यान रखिएगा, आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा ताप पर निर्भर करती है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, समस्थानिक परमाणु में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में क्या संबंध होते हैं? इसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉन व प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। ध्यान रखिएगा, समस्थानिक परमाणु में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में संबंध होता है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या दोनों समान होती है परंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, दाब कम होने पर ध्वनि की चाल में कैसा परिवर्तन होता है? इसका आंसर होगा अप्रभावित रहती है। ध्यान रखिएगा, दाब कम होने पर ध्वनि की चाल अप्रभावित होती है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, जल का वाष्प में परिवर्तन क्या कहलाता है? जल का वाष्प में परिवर्तन भौतिक परिवर्तन कहलाता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? इसका आंसर होगा एक बटा सोलह गुना हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, यदि किसी तार की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो उसका प्रतिरोध एक बटा सोलह गुना हो जाएगा। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, सर्प के काटने से मृत्यु का क्या कारण है? इसका आंसर होगा पहला तो है आरबीआई नष्ट हो जाते हैं और दूसरा कारण है तंत्रिका तंत्र कार्य करना बंद कर देता है। ध्यान रखिएगा, सर्प के काटने से मृत्यु हो जाने का पहला कारण है कि आरबीआई नष्ट हो जाते हैं और दूसरा कारण है कि तंत्रिका तंत्र कार्य करना बंद कर देता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, मनुष्य शरीर में लगभग कितना प्रतिशत जल रहता है? इसका आंसर होगा पैंसठ से अस्सी प्रतिशत। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, किस युग को रेप्टाइलों का युग कहा जाता है? इसका आंसर होगा मीसोजोइक। ध्यान रखिएगा, मीसोजोइक युग को रेप्टाइलों का युग कहते हैं। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, कर्नेलाइट किसका अयस्क है? इसका आंसर का मैग्नीशियम का। ध्यान रखिएगा, कर्नेलाइट मैग्नीशियम का अयस्क है। मैग्नीशियम का सिंबल होता है Mg। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, डिहाइड्रेशन में शरीर में मुख्यतः किस रसायन की कमी हो जाती है? इसका आंसर होगा सोडियम क्लोराइड। ध्यान रखिएगा, डिहाइड्रेशन में शरीर में मुख्यतः सोडियम क्लोराइड अर्थात NaCl की कमी हो जाती है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, गैसोहोल जो कि मोटर गाड़ी में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है किसका मिश्रण है? इसका आंसर होगा पेट्रोल प्लस अल्कोहल। ध्यान रखिएगा, गैसोहोल जो कि मोटर गाड़ी में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है वह पेट्रोल और अल्कोहल का मिश्रण होता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, लोहे में जंग लगना किस प्रकार का परिवर्तन है? इसका आंसर का रासायनिक परिवर्तन। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, चूहे के पानी का रासायनिक नाम क्या है? चूने के पानी का रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ध्यान रखिएगा, चूने के पानी का रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। अब देखते हैं नेक्स्ट, न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन थे? इसका आंसर होगा जेम्स चैडविक। ध्यान रखिएगा, न्यूट्रॉन के खोजकर्ता जेम्स चैडविक थे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पादपों में जल के परिवहन का कार्य कौन करता है? इसका आंसर होगा जाइलम। ध्यान रखिएगा, पादपों में जल के परिवहन का कार्य जाइलम करता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, जब किसी झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार पर क्या क्या प्रभाव पड़ेगा? इसका आंसर होगा बढ़ जाएगा। ध्यान रखिएगा, जब किसी झील की तली से उठकर वायु बुलबुला ऊपरी सतह तक आएगा तो उसका आकार बढ़ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? इसका आंसर होगा सौर सेलें। ध्यान रखिएगा, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत सौर सेलें होती हैं। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर प्रदोल के आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? इसका आंसर होगा कम हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, हृदय रोग अर्थात हार्ट डिजीज शरीर में किसकी अधिक मात्रा होने से होती है? इसका आंसर होगा कोलेस्ट्रॉल। ध्यान रखिएगा, हृदय रोग अर्थात हार्ट डिजीज शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक होने से होती है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, कौन सी प्रोटीन रक्त को थक्का बनाने में मदद करता है? इसका आंसर होगा फाइब्रिनोजेन नामक प्रोटीन। ध्यान रखिएगा, फाइब्रिनोजेन नामक प्रोटीन रक्त को थक्का बनाने में मदद करता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पुष्प का विभिन्न रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? इसका आंसर होगा एंथोसाइनिन। ध्यान रखिएगा, पुष्प का विभिन्न रंग एंथोसाइनिन की उपस्थिति के कारण होता है। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, पुष्प का नर प्रजनन अंग कौन होता है? इसका आंसर होगा पुमंग। आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट है, सबसे व्यस्त मानव अंग कौन सा है? इसका आंसर होगा हृदय। ध्यान रखिएगा, हृदय सबसे व्यस्त मानव अंग है। Thank you दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी है तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तथा आई बटन दोनों पर दिया गया, आप जरूर देखें। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।